नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्न सेन भारती। आज हम बात करेंगे प्रदेश में जारी मौसम को लेकर ऑरेंज अलर्ट के बारे में। Bihar में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। पिछले कुछ दिनों से मौसम की स्थिति लगातार शुष्क बनी हुई थी। हालांकि पिछले एक दो दिनों से तापमान में थोड़ा परिवर्तन देखने को मिल रहा है। वहीं Bihar के कुछ हिस्सों में बारिश होने के कारण कुछ स्थानों में तापमान में गिरावट आई है। इसको लेकर मौसम वैज्ञानिक Amit Sinha ने बताया कि विगत चौबीस घंटे के दौरान राज्य में मौसम शुष्क बना रहा और कई हिस्सों में बारिश हुई है। शहर में बादलों के आने से गर्मी में राहत मिलनी शुरू हो गई है। ऐसे में कहा जा रहा है कि आने वाले 48 घंटों तक गर्मी परेशान नहीं करेगी। प्रदेश में मल्टी लेयर वेदर सक्रिय हो गया है, जिससे चक्रवाती दबाव दक्षिण पश्चिम क्षेत्र से आने वाले नमी युक्त हवाएं Bengal से आ रही दक्षिणी पूर्वी हवा प्रमुख है, जिसके कारण जो है मल्टी वेदर सक्रिय हो गया है प्रदेश में। मौसम विज्ञान केंद्र के वरीय वैज्ञानिक डॉक्टर एस के पटेल ने कहा कि चक्रवाती परिसंचरण अभी मध्य प्रदेश के उत्तर पश्चिमी दिशा पर अवस्थित है। इन्हीं कारणों से अगले 24 से 48 घंटों में भागलपुर के अलावा पूर्वी Bihar में हल्की तीव्रता की बारिश के साथ ही आंधी आने की संभावना है। Bihar में काल बैसाखी के रूप में आने वाले तूफान गहरे एवं लंबे संवहनीय बादल के होते हैं, जो पश्चिम से पूर्व की ओर तेज हवा के साथ ही गरज वाले बादल के साथ वर्षा देते हुए आगे की ओर बढ़ते हैं। ऐसे में कहा जा रहा है कि जिस तरह से मौसम बना हुआ है उससे भागलपुर सहित पूरे सूबे में बारिश होने की संभावना जताई जा रही है। Bihar में पिछले दिनों बलरामपुर, ठाकुरगंज, सोनबरसा सहित कुछ स्थानों पर एक सेंटीमीटर वर्षा दर्ज की गई। वहीं प्रदेश के सर्वाधिक तापमान इकतालीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस डेहरी में दर्ज किया गया। एक चक्रवाती परिसंचरण Bihar के पड़ोस के समुद्र तट पर वन दशमलव फाइव किलोमीटर से ऊपर स्थित है। इसके प्रभाव से राज्य के आने वाले अगले दो से तीन दिनों के दौरान Bihar में छत्तीस जिले जैसे कि पश्चिम चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण, गोपालगंज, सीतामढ़ी, मधुबनी, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, वैशाली, शिवहर, समस्तीपुर, सुपौल, अररिया, किशनगंज, मधेपुरा, सहरसा, पूर्णिया, बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, जहानाबाद, अरवल, कटिहार, भागलपुर, जमुई, बांका, पटना, गया, नवादा, नालंदा, बेगूसराय, लखीसराय और खगड़िया के अधिकांश भागों में मेघ गर्जन, आकाशीय बिजली, तेज आंधी के साथ बारिश होने की संभावना है। साथ ही राज्य में आने वाले दो से तीन दिनों के दौरान तापमान में भी गिरावट आने की संभावना दर्ज की गई है। पिछले दिनों मौसम विभाग ने प्रदेश में बारिश और वज्रपात को लेकर अलर्ट जारी किया था, जिसके तहत उन्होंने कहा था कि आप अपने परिजनों के साथ घर में ही रहें। आपको बता दें कि पिछले साल वज्रपात से Bihar में एक दिन में सौ सौ लोगों की जान गई थी। इसी को ध्यान में रखते हुए मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया था। यह चेतावनी खासकर गांव, खलिहान और खुले रास्तों में रहने वाले लोगों के लिए अलर्ट जारी किया गया था। मौसम विज्ञान केंद्र के पूर्वानुमान के अनुसार तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से हवा चलने की भी संभावना बताई गई थी। मौसम विभाग ने वर्तमान रडार और अन्य प्रेक्षण के अनुसार यह अलर्ट जारी किया था। इसके अनुसार प्रदेश में मौसम का मिजाज बदलता दिख रहा है। मौसम विभाग द्वारा जारी पूर्वानुमान के अनुसार प्रदेश में पिछले कुछ दिनों से पड़ रही गर्मी से अब लोगों को थोड़ी राहत मिलती दिख रही है। ऐसे में मौसम विभाग ने पूरे प्रदेश के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि प्रदेश के कई ऐसे जिले हैं जहां पे आंशिक रूप से बारिश होने की संभावना जताई गई है। तो ये थी मौसम को लेकर जानकारी। Bihar और Bihar से जुड़ी हुई और भी ऐसे खबरों के लिए बने रहे Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।